हेलो एवरीवन, आजकल के टाइम पे चोरी होना बहुत ही ज़्यादा कॉमन बात है, या फिर गलती से अगर हमारा मोबाइल कहीं पे लॉस्ट हो गया या फिर कहीं हमारा मोबाइल गिर गया तो चोर क्या कर सकता है कि हमारे मोबाइल की सिम कार्ड निकाल के अपने मोबाइल में डाल के और ओटीपी रिसीव करके हमारे बैंक अकाउंट को पूरा खाली कर सकता है। तो आज आपको बताऊँगा कि अपने सिम कार्ड को आप कैसे लॉक कर सकते हैं बहुत ही ईजी वे में, लेकिन उसके पहले कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं जिससे आप इस प्रॉब्लम में फंसे नहीं, क्योंकि मेरे साथ जो प्रॉब्लम हुई है मैं नहीं चाहता कि आपके साथ भी हो। लेकिन सबसे पहले आप जान लीजिए पीओके कोड क्या होता है। पीओके का मतलब बेसिकली होता है पर्सनल अनलॉकिंग की। तो आपको आपके सिम कार्ड के लिए पर्सनल अनलॉकिंग की जनरेट की जाती है जो कि आपकी एडवाइज़र के पास होती है। अब एडवाइज़र का कैसे पता करेंगे, उसमें जाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च ऑप्शन में क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा सेटअप सिम कार्ड लॉक। यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है सेटअप सिम कार्ड लॉक। जैसे मैं यहाँ पे लिखूंगा सेटअप सिम कार्ड लॉक, यहाँ पे देख सकते हैं आप अदर सिक्योरिटी सेटिंग्स, आपको बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी पे ये चीज़ आपको मिल जाएगी। जैसे यहाँ पे क्लिक करूँगा सेटअप सिम कार्ड लॉक, यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन में पॉपअप करके आ चुका है सेटअप सिम कार्ड लॉक। जैसे मैं इसमें क्लिक करूँगा तो देखिए मेरा में मैंने इनेबल करके रखा हुआ है लॉक सिम कार्ड, ये मेरा इनेबल है। लेकिन आप सुन लीजिए इसके पीछे की प्रॉब्लम। पीछे की प्रॉब्लम ये है कि आपसे ये एम पिन मांगता है। अब जब आप इसमें एम पिन डालते हैं, अगेन अगर आपको तीन चांस मिलते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपको करके दिखाता हूँ। जैसे मेरे सिम वन जो है मेरा लॉक है, सिम वन मेरे जियो है और सिम टू मेरा वोडाफोन आइडिया है। जैसे मैं सिम टू में गया, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लॉक है। जैसे मैं इसको इनेबल करूँगा तो यहाँ पे मांग रहा है set enter your current SIM card pin, जो मेरी करंट सिम कार्ड पिन है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको नहीं पता है तो बेसिकली अमूमन यही रहते हैं, वन टू थ्री फोर रहती है आपकी सिम कार्ड की पिन। लेकिन अगर ये नहीं है और आपने थ्री अटेम्प्ट्स डाल चुके हैं और आपका फ़ोन जो है वो लॉक हो चुका है, तब आपके पास ये ऑप्शन, ऑप्शन आएगा कि पर्सनल अनलॉकिंग यानी कि पी ओ के कोड डालिए। तो आपको अपने जियो नंबर पे जियो कस्टमर केयर को फ़ोन करना पड़ेगा और आपको अपना पी ओ के कोड जाना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास वी आई की सिम है तो आप किसी दूसरे नंबर, दूसरे ऑपरेटर से आप किसी को फ़ोन नहीं लगा सकते, आपको जियो टू जियो की ही सर्विस मिलेगी, वोडाफोन आइडिया से वोडाफोन आइडिया की ही सर्विस मिलेगी। तो आप ये चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखिए, आप पहले से ही पी ओ के कोड अपने पास रखिए, उसके बाद आप ये एम पिन या फिर ये सिम कार्ड पिन वाला आप इसको ट्राई कीजिए। जैसे कि मेरी जो है अभी, अ, करंट की जो थी वो है वन टू थ्री फोर। जैसे मैं वन टू थ्री फोर डाला, यहाँ से ओके किया तो ये देखिए मेरी जो है ये इनेबल हो चुका है। लेकिन फॉर एग्जांपल मैं ये बोल रहा हूँ कि मुझे वन टू थ्री फोर नहीं रखना है, कुछ हार्ड डिजिट रखनी है, तो मैं यहाँ पे चेंज सिम कार्ड पिन में जाऊँगा और यहाँ पे मेरे को लिखा हुआ है enter your current SIM card pin. तो मेरी करंट क्या है वन टू थ्री फोर, okay करूँगा मैं और यहाँ से मैं नई वाली सिम कार्ड पिन डाल सकता हूँ मैं, थ्री अटेम्प्ट्स लेफ्ट, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, अगर आपके, आपके पास पी ओ के कोड नहीं है तो आप पहले से ही पी ओ के कोड अपने पास जनरेट करवा लीजिए, अपने पास पी ओ के कोड लिख के रखिए, बिकॉज अगर बाई चांस प्रॉब्लम हो जाती है तो आपके पास पी ओ के कोड अवेलेबल रहेगा। तो इस तरीके से आप अपनी सिम कार्ड को लॉक कर सकते हैं। Thank you so much.